हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ Loki ka halwa। ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होगा। हम इसे बिना चीनी और बिना mava के बनाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर आधा किलो के करीब लौकी लेंगे। इसको मैं पहले दो हिस्सों में डिवाइड कर लूँगी और इसका छिलका पतला पतला ऊपर से छीलर से उतार लेंगे और इसको छिलका उतारने के बाद अच्छे से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद हम इसे कद्दूकस करेंगे। यहाँ पर हमें इसको अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। यहाँ पर हमारी लौकी अच्छे से कद्दूकस हो गई है। हमें एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर हमें पकी हुई लौकी नहीं लेनी है और यहाँ पर कच्ची लौकी ही ले। अगर पकी हुई लौकी है तो उसके अंदर के बीज निकाल दें। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब घी लिया है, देसी घी। इसे हम अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद जो हमारी लौकी है कद्दूकस की हुई, उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। इसे हम दो चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर चलाएंगे। जैसे ही इसका पानी सूख जाएगा, हम आगे इसमें दूध लेंगे। यहाँ पर देखिए लौकी का पानी अच्छे से सूख चुका है। यहाँ पर मैंने 250 एम एल के करीब दूध लिया है। ये विद क्रीम दूध है, मैंने इसकी कोई मलाई नहीं उतारी, गर्म किया हुआ दूध है। इसे मैं थोड़ा-थोड़ा करके ही डालूंगी और लगातार हमें इसे चलाते रहना है। यहाँ पर गैस की फ्लेम जो है हमें हाई रखनी है और इसे लगातार इसी तरह से चलाते रहें। जैसे ही हमारा दूध थोड़ा सूख जाएगा, दोबारा से हमारा बचा हुआ जो दूध है वो भी इसमें डाल देंगे और इसे हम इसी तरह से लगातार चार पाँच मिनट के लिए चलाते रहेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मैं इसे फ्लेवर के लिए थोड़ा सा डाल रही हूँ। और चार में पाँच मिनट जैसे ही होते हैं हमारा जो है Loki ka halwa तैयार हो गया। देखिए ये चारों तरफ से घी अच्छे से छोड़ चुका है। मैं इसमें एक और इंग्रेडिएंट डालने जा रही हूँ। ये इस मीठे की जगह पे हम इसे यूज़ करेंगे। ये शक्कर है, इसे हम कच्चा मीठा भी बोलते हैं। इसके डालने के बाद जो हलवे में टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब शक्कर ली है और इसे हम डाल देंगे और लगातार इसी तरह से एक दो मिनट के लिए चलाएंगे। इसको डालने के बाद जो हलवा हमारा देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। अगर आपको शक्कर पसंद नहीं है तो आप इसमें चीनी की यूज़ भी कर सकते हैं।
अब हमारा हलवा बनकर तैयार हो गया। इसमें मैं दो चार काजू और थोड़े से बादाम और डालती हूँ। और देखिए हमारा हलवा बनकर तैयार हो गया है। लग रहा है ना एकदम से टेस्टी। आप इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा और बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें।